वसूली कांड में फंसे हुए Param Bir Singh की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। Param Bir Singh पर उनके साथ काम करने वाले पुलिस अधिकारी ने गंभीर आरोप लगाए हैं। आरोपों के मुताबिक Param Bir Singh ने छब्बीस ग्यारह हमले में पकड़े गए आतंकी अजमल Kasab के मोबाइल फोन को गायब कर दिया था।
करीब दो सौ इकतीस दिन से फरार चल रहे मुंबई के पूर्व कमिश्नर Param Bir Singh आखिरकार Mumbai Police के सामने पेश हुए और कहा कि जांच में सहयोग करने आया हूं।
सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार मैं मैंने आज इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन किया है, कोऑपरेट किया है इन्वेस्टिगेशन के साथ एंड uh, इससे ज़्यादा मुझे कुछ कहना नहीं है। एंड uh, जैसा कोर्ट का आदेश रहेगा, मुझे कोर्ट के ऊपर पूरा विश्वास है एंड कोर्ट के आदेश के हिसाब से ही आगे की कार्रवाई होगी।
सौ करोड़ की वसूली केस में पूर्व पुलिस कमिश्नर Param Bir Singh से कल क्राइम ब्रांच ने करीब सात घंटे की पूछताछ की और आज Param Bir Singh चांदीवाल कमीशन के सामने पेश हो सकते हैं। लेकिन Param Bir Singh के लिए मुश्किल इतनी ही नहीं है। उनके साथ काम कर चुके ए सी पी शमशेर पठान ने Param Bir Singh पर आतंकी Kasab की मदद का आरोप लगा दिया है। शमशेर ने आरोप लगाया है कि Param Bir Singh ने छब्बीस ग्यारह हमले में शामिल आतंकियों की मदद की, आतंकी अजमल Kasab के मोबाइल को गायब किया।
जब वापस जब इंक्वायरी की तो मालूम पड़ा कि मोबाइल वो कोर्ट के रिकॉर्ड पर भी नहीं आया। बाकी लोग के आरोपी के मोबाइल कोर्ट के रिकॉर्ड पर, लेकिन ये मोबाइल कोर्ट के रिकॉर्ड पर आया नहीं है। तो ये आदमी ने, Param Bir Singh ने इतना बड़ा देशद्रोह किया है और इतने देशद्रोह करने वाले आदमी के ऊपर इतनी कोर्ट मेहरबान क्यों है, इसके बारे में लोगों में काफ़ी चर्चा है। हम रिटायर्ड ऑफिसर काफ़ी बेचैन है कि इतना बड़ा क्रिमिनल जो दो सौ चालीस दिन से एबसेंट है, जिसको ऊपर छः छः एफ I R दाखिल हो गए, तीन तीन एन बी डब्ल्यू उसको पड़े और कोर्ट उसको प्रोटेक्शन दे रहा है उसको। माली उनके पास गया, Param Bir Singh के पास में। Param Bir Singh को बोला, सर वो जो मोबाइल आपने लिए थे ना, वो कौन सा मोबाइल, कैसा mobile, get out from here. एक मिनट में उसको बाहर भगा दिया उसने। एकदम शौक हो गया, अरे मोबाइल हम सबके सामने मोबाइल लिया, मोबाइल लेके गया और अभी बोलता मोबाइल नहीं है बोल के।
बता दें कि Kasab इकलौता आतंकी था जो मुंबई में आतंकी हमले के बाद जिंदा पकड़ा गया था। उसके मोबाइल फोन से देश पर हुए सबसे बड़े आतंकी हमले के बहुत सारे राज निकल सकते थे। उन लोगों का पता लग सकता था जिन्होंने भारत में उनकी मदद की थी। Param Bir Singh ने Maharashtra के गृहमंत्री अनिल देशमुख पर सौ करोड़ महीने की वसूली का आरोप लगाया था। इस आरोप के चलते न सिर्फ देशमुख की गद्दी गई बल्कि वो जेल भी पहुंच गए। एन सी पी इस बात से बेहद नाराज है। खुद Param Bir Singh पर वसूली के आरोप हैं। अब नए आरोपों ने Param Bir Singh की मुश्किलें और बढ़ा दी हैं।
ABP news आपको रखे आगे।